श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। हनुमान जी का जब नाम आता है ना, तो एक मंत्र दिमाग में आता है, ओम हन हनुमंताय नमः। ठीक है, उसके बाद बेसन का लड्डू, लाल सिंदूर और सात्विक पूजन। लेकिन क्या है, हनुमान जो है वो रुद्र अवतार है। महासेतु बंद महाशैल प्रवाह गगनचर ए हे ही भगवान महाबल पराक्रम भैरवाज्ञा पयति ए हे ही हुम फट। ये एक मंत्र है हनुमान जी के आवाहन का। और तंत्र में हनुमान जी के कई एक मंत्र हैं, लेकिन हनुमान जी के विषय में जानकारी hanuman chalisa तक रखना और जो लाभ मिल सकता है हनुमान जी की साधना से वो आम जनमानस को ना मिले, इस कारण से सबको लुप्त कर दिया गया। अब आते हैं विषय पर, कौन-कौन से मंत्र आप लोग करेंगे और क्या-क्या लाभ होगा और क्या-क्या विधान आप कर सकते हैं। पहला मंत्र ओम होम हस फ्रेम हरूफे हस्त्रौ हसफे हसौ हनुमंतै नमः। देखिए क्या है कि जब बीज अक्षर होता है ना, जब आप एक लाइन का बीज अक्षर पढ़ते हैं तो आप समझ लीजिए चालीसा स्तुति का आपने दस पेज पढ़ लिया है। ठीक है, अब जो बीज अक्षर होते हैं उसमें बहुत सारे बीजों का संयुक्त विधान होता है, तो कम जाप में ज़्यादा लाभ देता है, तो थोड़ा कठिन होता है, तो धीरे धीरे मैं पढ़ता हूँ। ओम होम हस फ्रेम हरू फै हस्त्रौ हसफे हसौ हनुमते नमः। यह है पहला मंत्र।
इस मंत्र को 21 दिनों तक 12,000 जाप करना होता है प्रतिदिन, ठीक है। और उसके बाद दही, दूध, घी मिला करके धान में उस सब पूरा मिश्रण को मिला लीजिए और दशांश आहुति दे देना है, ठीक है। तो ये मंत्र सिद्ध हो जाता है। उसके बाद किसी भी तरह के विघ्न विनाश के लिए इस मंत्र का प्रयोग होता है। दूसरा मंत्र ओम ऐम श्रीम हिम ह हसफ हक्रेम हस्त्रोम हसफ्रेम हसौम, ठीक है। ओम ऐम श्रीम ह्रीम ह हसफ, ऐसे ही पढ़ेंगे उसको, हसफ हक्रेम हस्त्रोम हफ्रिम हसौम, ठीक है। तो जो पहला तो ओम ऐम श्रीम ह्रीम ह, यहाँ तक तो तय है, स्पष्ट है। फिर जो हसफ आता है उसमें ह, स और फ का उच्चारण आएगा। हख क्रेम में ह, आधा ख और क का उच्चारण आएगा रेफ के साथ। हस्त्रम में ह, स और त्र का उच्चारण होगा। और हक फ्रेम में ह, आधा फ, आधा ख, फ, इन तीनों शब्दों का उच्चारण आएगा, ठीक है। इस मंत्र का जाप कैसे करते हैं? ये जो ग्यारह अक्षरी मंत्र है इसको ग्यारह हजार बार जाप करने से प्रतिदिन, ठीक है, ग्यारह दिन तक ये स्वतः सिद्ध हो जाता है और आपको लाभ देने लगता है। इसमें कोई भी जो है, इस मंत्र को आप रोज जाप कर सकते हैं और इसको जाप करने में आपको कोई बहुत ज़्यादा विधान की आवश्यकता नहीं है। लेकिन आप जब इसको जाप करेंगे आपको समझ में आएगा कि हनुमान जी आपके साथ हैं। कुछ आसान मंत्र तो क्या है, द्वादक्षरी मंत्र होता है। ओम हन हनुमते। अब आप बोलिएगा हाँ ये मंत्र तो जानते हैं हम, लेकिन ये अधूरा मंत्र है। ओम हन हनुमते रुद्राणकाय हुम फट। ओम हन हनुमते रुद्राणकाय हुम फट, ठीक है। इस मंत्र से हनुमान जी की पूजा करके रोज 108 माला जाप करने से अत्यंत लाभ होता है। इसमें बहुत ज़्यादा आपको जो है विधान करने की ज़रूरत नहीं है। एक मंत्र जो है चौथा सुनिए, जिसमें विधान की आवश्यकता होगी। प्रत्येक मंगलवार को आपको व्रत करना है। जो व्रत करते हैं उनको तो ये मंत्र करना ही चाहिए, ठीक है। और 25 माला इसका जो है 25 मंगलवार तक व्रत के साथ जाप करिएगा, ठीक है। तो इस मंत्र से क्या होता है, जो रोग रोगी व्यक्ति होता है उसका रोग आप ठीक कर सकते हैं।
आपने देखा होगा कि लोग पानी पड़ के देते हैं तो रोग ठीक हो जाता है, सर पर हाथ फेरते हैं तो रोग ठीक हो जाता है। पीलिया आप देखिएगा बहुत लोग जॉन्डिस जो पीलिया होता है उसको झाड़ते हैं तो वो इसी मंत्र से झाड़ते हैं। क्या मंत्र है? ओम यिम योम हनुमत फल फलित धन्य धादित आयुरायप पारुडार ओम। ओम यिम योम हनुमत फल फलित धन्य धादित आयुराप पारुडार ओम। ठीक है, तो हमने आप लोगों को पहले बताया था एक बार कि संस्कृत में भी जो है साबर मंत्र होते हैं। ठीक है, तो ये सब जो है उसी का एक रूप है। अच्छा, अगला जो पांचवा मंत्र है वो मैं उन साधकों के लिए देता हूँ जो तंत्र साधना करते हैं, जो अघोर साधना करते हैं। ये किन किन का मंत्र है? ये मंत्र है दक्षिण मूर्ति हनुमान जी का। आप देखिएगा कि हिंदू धर्म में दक्षिण मूर्ति की पूजा जल्दी लोग नहीं करते हैं। जो तंत्र तांत्रिक होते हैं, जो अवघड़ होते हैं, वही दक्षिण मूर्ति की पूजा करते हैं। तो ये दक्षिण मूर्ति की पूजा है। इसका जाप संख्या जो है वो दस हजार होता है। उसके बाद अष्टगंध से जो है इसका आपको दशांश करना होता है आम की लकड़ी पे। मंत्र क्या है, तीन बार बोलूंगा, ध्यान से सुनिएगा। जो तंत्र विद्या में है, जो साधना करते हैं, वो इस मंत्र को जरूर सुने और लिख लीजिएगा इसको। ओम दक्षिण मुखाय पंचमुख हनुमते कराल वदनाय नरसिंहाय ओम ह्राम ह्रीम ह्रम हैम होम ह सकल भूताय प्रेत दमनाय स्वाहा। ओम दक्षिण मुखाय पंचमुख हनुमते कराल वदनाय नरसिंहाय ओम ह्राम ह्रीम हम हैम होम ह सकल भूत प्रेत दमनाय स्वाहा। एक और बार सुनिए। ओम दक्षिण मुखाय पंचमुख हनुमते कराल वदनाय नरसिंहाय ओम ह्राम ह्रीम ह्रम हैम होम ह सकल भूत प्रेत दमनाय स्वाहा। जो तांत्रिक क्रियाएं करते हैं वो आजीवन इस मंत्र को कंठस्थ कर ले और जब भी आप इस मंत्र का प्रयोग करेंगे, किसी को प्रेत बाधा हो, किसी को भूत बाधा हो, खुद किसी बाधा में फंसे हो, आप मुझे ज़रूर याद करेंगे कि एक अच्छा मंत्र दिया है। अच्छा, अब एक एक्स्ट्रा मंत्र मैं आप लोगों को देता हूँ पूरा वीडियो सुनने के लिए। ये उन लोगों के लिए है जो बहुत टेक्निकली पूजा नहीं करना चाहते हैं, लेकिन चाहते हैं कि आ, हनुमान जी की कृपा उन पर बनी रहे। ठीक है, तो मंत्र है ओम ह्राम ह्रीम फट देही ओम शिवम सिद्धि ओम ह्राम ह्रीम ह्रूम स्वाहा। ठीक है, इसका रोज 108 बार जाप कीजिएगा, एकदम अनंत फल महादेव और हनुमान जी का आपको मिलता रहेगा। आज के लिए इतना ही। जिनको पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है वो मेरे बेसिक साधना ग्रुप से जुड़ सकते हैं। नंबर है nine four three one one eight eight five eight five.
यज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादियोगिवृन्दवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुराधिनाथकालभैरवं भजे।
इस साधना में जो साधना का शुरुआती आयाम है, इस ग्रुप में हम आपको बताते हैं जैसे यंत्र बनाना, मंत्र बोलना, हवन करना। जिनको मेरा आगामी कार्यक्रम जानना है या मेरे लिखे लेख पढ़ने हैं वो W W W dot Aghor Tantra Rahasya पर जा सकते हैं।
भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुराधिनाथ।
इसके अलावा मुझसे डायरेक्ट बात करने के लिए आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं या call me for app download कीजिए, उसमें Rudranath at C M four आप सर्च करेंगे तो आपका मेरा, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा, उस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। महावीर हनुमान और भैरव महाराज आपकी रक्षा करें, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।